अभी भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के रूप में फॉर्म डाला है।
आपको टिकट नहीं मिली है। भाजपा से आप कई दिनों से शायद प्रयास भी कर रहे थे। कामाख्या सिंह को टिकट मिली है।
तीस तारीख को पता चलेगा जब भारतीय जनता पार्टी अपना सिंबल जमा कर देगी। भारतीय जनता पार्टी ने एक ऐसे व्यक्ति को जो पढ़ कर के क्रिकेट खेल रहे थे और समाज से कोई लेना नहीं देना था, राजनीति से कोई दूर का संबंध नहीं था, भारतीय जनता पार्टी से दूर का संबंध नहीं था, उनको भारतीय जनता पार्टी का प्रत्याशी बना दिया गया। तो सत्तर दिन से भारतीय जनता पार्टी का उस क्षेत्र के कम से कम सौ डेढ़ सौ कार्यकर्ता दिल्ली भोपाल बराबर इस बात में लगे हैं कि प्रत्याशी बदलना चाहिए, प्रत्याशी गलत चयन हुआ है। शायद मैं बता दूं कि 18 के चुनाव में भी माननीय मुख्यमंत्री से सारे कार्यकर्ताओं ने जाकर भोपाल में खजुराहो में कहा था कि आप भंवर राजा साहब को अब टिकट मत दें, इनसे लोग जनता नाराज़ हैं। यहाँ तक कि हम लोग अपना बायोडाटा देने या दावेदारी करने भी नहीं पहुँच पाए और टिकट डिक्लेयर हो गया। तो एक राजा के अलीपुरा स्टेट की जागीर ना बना दिया जाए, सबसे बड़ा मुद्दा हमारा ये है। बेटे का राजा का बेटा राजा, राजा का बेटा बेटा, तो जो भारतीय जनता पार्टी का काम कर रहे हैं, ये लोग सामाजिक जीवन जी रहे हैं, उनका तो कोई मौका इस महाराजपुर विधानसभा में क्षेत्र में मिलेगा नहीं। मैं बहुत पहले पार्षद का चुनाव लड़ा था, पिछले अभी मैं कहूँ बीस पच्चीस साल से ना भारतीय जनता पार्टी से कभी टिकट मांगी, दो बार मांगी तो मिली नहीं, कहा गया अगली बार अगली बार अगली बार होते होते पैंसठ साल का हो गया। तो इस बार कुछ मन में है कि नहीं, इस बार तो लड़ने का मन है।
मध्य प्रदेश में 2023 में विधानसभा चुनाव को लेकर अब प्रत्याशी डोर टू डोर मैदान में उतर चुके हैं, तो कई प्रत्याशियों ने फॉर्म और नामांकन जमा भी कर दिया है और 17 तारीख को मतदान किया जाएगा, जिसको लेकर प्रत्याशी घरों में पहुंच रहे हैं। उसी क्रम में महाराजपुर विधानसभा क्षेत्र से धीरेंद्र नायक, जो कि भाजपा के 1977 से कार्यकर्ता के रूप में उन्होंने काम किया है, कई पदों पर भी रहे और साथ में यह सांसद और केंद्रीय मंत्री वीरेंद्र खटीक जी के काफ़ी करीबी जाने जाने वाले एक नेता भी हैं। इन्होंने निर्दलीय फार्म भरा है, इनसे हम मुलाकात करेंगे और पूछना चाहते हैं। जी, स्वागत है आपका हमारे पेप्टेक चैनल में।
बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, पेप्टेक का भी स्वागत है। हाँ, मैंने इक्कीस तारीख को फॉर्म लिया था और इसके बाद में कल सत्ताईस तारीख को अभी भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के रूप में फॉर्म डाला है।
कब आपने फॉर्म लिया?
मैंने निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में फ़िलहाल फॉर्म नहीं डाला है।
आप सांसद वीरेंद्र खटीक जी के काफ़ी करीबी हैं, 1977 से आप राजनीति में सक्रिय भी हैं, किस किन पदों पर रहे हैं आप?
जी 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 बिल्कुल। देखिए, मैं 1977 में राजनीति में आया था आपातकाल के बाद। 1980 में युवा मोर्चे में आया और बयासी से लेकर पचासी तक प्रदेश भारतीय जनता युवा मोर्चा का प्रदेश का मंत्री रहा। इसके बाद ज़िले का महामंत्री रहा, ज़िले में मंत्री रहा, दो बार महामंत्री रहा, नब्बे से नवासी से नब्बे इक्यानवे तक रहा और उसके बाद में अभी ना 2000 में रहा, दो बार महामंत्री रहा और विभिन्न पदों प्रदेश कार्य समिति का सदस्य रहा।
आप प्रतिनिधि भी रहे।
हाँ, वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी के सांसद और केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार जी का चौदह साल से Chhatarpur ज़िले का काम देख रहा हूँ।
आपको टिकट नहीं मिली है भाजपा से, आप कई, कई दिनों से शायद प्रयास भी कर रहे थे, कामाख्या सिंह को टिकट मिली है, उनसे लड़ने का क्या आपका क्या एजेंडा है?
देखिए देखिए ये बात सही है कि अभी टिकट मिलने का तो ऐसा है कि कल तीस तारीख को पता चलेगा जब भारतीय जनता पार्टी अपना सिंबल जमा कर देगी कि किसको मिला या किसको नहीं मिला। फिलहाल ये बात सही है कि कामाख्या जी को भारतीय जनता पार्टी ने आज से सत्तर दिन पहले, इकहत्तर दिन पहले अपना प्रत्याशी घोषित कर दिया गया था और तब से ही सारी भारतीय जनता पार्टी के महाराजपुर विधानसभा के लोग, जहां कभी भारतीय जनसंघ का जड़ गढ़ हुआ करता था, फिर भारतीय जनता पार्टी से श्री रामदयाल जी अहरवाल लगातार चुनाव जीते, मंत्री भी रहे, माननीय डॉक्टर वीरेंद्र कुमार जी भी, इसके पहले उमा भारती जी, रामकृष्ण कुसमरिया जी, सारे लोग चुनाव जीते। यहाँ तक कि मैं शायद आपको बता दूं, आप लोगों को पता हो या ना हो, कि माननीय सत्यव्रत चतुर्वेदी जब यहाँ से सांसद बने थे तब महाराजपुर विधानसभा से 700 वोटों से चुनाव हारे थे। तो कुल मिला के मैं ये बताना चाहता हूँ कि महाराजपुर भारतीय जनता पार्टी और जनसंघ का गढ़ रहा है और ऐसे गढ़ में भारतीय जनता पार्टी के स्वाभाविक हैं बहुत से कार्यकर्ता निष्ठावान रहे होंगे मेरे जैसे, उन सबको दरकिनार कर भारतीय जनता पार्टी ने एक ऐसे व्यक्ति को जो पढ़ कर के क्रिकेट खेल रहे थे और समाज से कोई लेना नहीं देना था, राजनीति से कोई दूर का संबंध नहीं था, भारतीय जनता पार्टी से दूर का संबंध नहीं था, उनको भारतीय जनता पार्टी का प्रत्याशी बना दिया गया। इससे लोगों के मन में बहुत पीड़ा थी और भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने इसके विरुद्ध
नहीं, आप, आप इतने पार्टी के बहुत पुराने कार्यकर्ता हैं, कई पदों पर भी रहे, और आप यदि निर्दलीय फॉर्म डालेंगे तो पार्टी को क्या खामियाजा भुगतना पड़ेगा?
देखिए देखिए आपने कहा भारतीय जनता पार्टी को तो वैसे भी बहुत नुकसान हो चुका है सिर्फ सत्तर दिन में, क्योंकि चुनाव तो पंद्रह दिन में होता है, तीस तारीख दो तारीख को नामांकन वापस होंगे, पंद्रह दिन के बाद वोटिंग हो जाएगी। तो सत्तर दिन से भारतीय जनता पार्टी का उस क्षेत्र के कम से कम सौ डेढ़ सौ कार्यकर्ता दिल्ली भोपाल बराबर इस बात में लगे हैं कि प्रत्याशी बदलना चाहिए, प्रत्याशी गलत चयन हुआ है और उससे वातावरण तो खराब हुआ है। अब रही बात आपने कहा कि मैं निर्दलीय के रूप में आऊँगा, ये तो अभी भविष्य के गर्त में छुपा है, क्योंकि अभी आज जब तय हो जाएगा उसके बाद ये तय करेंगे।
भाजपा की जो टिकटें वितरण हुई हैं उसमें देखा गया है, कई पूरे मध्य प्रदेश में देखा गया है, कई ऐसे चेहरे हैं जिन्होंने पाँच साल काम नहीं किया, कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने पाँच साल सक्रिय रूप से रह कर के काम किया, उन्हें टिकट नहीं दी गई। यहाँ पर जो कामाख्या सिंह जी हैं वो शायद अभी कई लोगों ने उनका नाम पहली बार सुना होगा, तो उस उस पर क्या नुकसान होगा उनको?
सही है। देखिए, निश्चित बहुत नुकसान भारतीय जनता पार्टी को तो पिछली बार भी नुकसान हो चुका था। शायद मैं बता दूं कि 18 के चुनाव में भी माननीय मुख्यमंत्री से सारे कार्यकर्ताओं ने जाकर भोपाल में खजुराहो में कहा था कि आप भंवर राजा साहब को अब टिकट मत दें, इनसे लोग जनता नाराज़ हैं, दस साल ही विधायक रह चुके हैं, जनता के साथ पाँच साल नहीं जाते हैं। उसके बाद टिकट दिया था और चौदह पंद्रह हज़ार से वो चुनाव हार गए थे।
किस बेस पर टिकट दी है इन्हें?
अब इनको तो आप, आप लोगों ने देखा होगा, शायद मैंने आपके ही चैनल पे देखा है कि प्रतापगढ़ के कोई महाराज हैं, उन्होंने आकर के कामाख्या सिंह का फार्म भरवाया है। तो मुझे लगता है वहीं से कहीं से टिकट आई है, क्योंकि भारतीय जनता नहीं नहीं, इस बार यही दुर्भाग्य है ना, भारतीय जनता पार्टी के द्वारा जो सत्तर दिन पहले उनतालीस सीटें जारी की गई हैं, उसमें ना कोई सर्वे किया गया, ना किसी से पूछा गया, भारतीय जनता पार्टी से कहीं जानकारी तक नहीं ली गई।
नहीं तो पार्टी ने सर्वे नहीं लिया क्या?
यहाँ तक कि हम लोग अपना बायोडाटा देने या दावेदारी करने भी नहीं पहुँच पाए और टिकट डिक्लेयर हो गया। ये तो मुझे लगता भारतीय जनता पार्टी क्या भारत के इतिहास में पहली बार हुआ है कि ऐसा सत्तर दिन पहले टिकट डिक्लेयर एक राष्ट्रीय पार्टी द्वारा कर दिया जाए और फिर किसी से उसके बारे में राय शुमारी भी ना की जाए। तो ये निश्चित इस बार चिंता का विषय है भारतीय जनता पार्टी के लिए कि उन्होंने एक मनमाने तरीके से।
वीरेंद्र खटीक जी की बिल्कुल नहीं चली गया इस बार।
अब जहाँ तक मेरा चलने ना चलने का है तो मैं तो यही मानता हूँ कि चूँकि उनके आठ विधान टीकमगढ़ में आठ विधानसभा क्षेत्र हैं और जहाँ तक मेरा ऐसा मानना है कि उनसे किसी भी टिकट को लेकर के किसी विधानसभा क्षेत्र में कोई राय ली ही नहीं गई, बल्कि जो उन्होंने राय दी उसको मेरा ऐसा मानना है कि दरकरार किया गया, नहीं तो कामाख्या सिंह जैसे व्यक्ति को टिकट देने का सवाल ही नहीं उठता है।
आप यदि आपने फॉर्म डाल दिया है, आप यदि चुनाव लड़ते हैं तो किन मुद्दों को लेकर आप जनता के बीच जाएंगे?
जी बात देखिए, अब ये तो अलग है, लेकिन लोग है,
आपका कोई विजन तो होगा कि हम इन मुद्दों पर चुनाव लड़ेंगे।
देखिए हमारा तो दो एक ही विजन है, एक तो भारतीय जनता पार्टी को इस महाराजपुर विधानसभा क्षेत्र में जब देश आज़ाद हो चुका है तो एक राजा के अलीपुरा स्टेट की जागीर न बना दिया जाए। सबसे बड़ा मुद्दा हमारा ये है, क्योंकि इनके पितामह रहे लल्लू राजा साहब पहले रहे, विधायक रहे, तीन चुनाव उन्होंने लड़े, फिर मानवेंद्र सिंह साहब ने भी चार चुनाव लड़े, दो बार यहाँ से विधायक रहे, एक बार बिजावर से रहे। अब कामाख्या सिंह आ गए जो अट्ठाईस तीस साल के अभी शादी नहीं होगी तो फिर तो ये तो जागीर हो गई ना, बेटे का राजा का बेटा राजा, राजा का बेटा बेटा। तो जो भारतीय जनता पार्टी का काम कर रहे हैं, ये लोग सामाजिक जीवन जी रहे हैं, उनका तो कोई मौका इस महाराजपुर विधानसभा में क्षेत्र में मिलेगा नहीं। तो सबसे बड़ा विरोध हमारा यही होगा कि जो व्यक्ति जनता के बीच में जाते नहीं, काम नहीं करते, और कम से कम भारतीय जनता पार्टी इसको पुनः राजाशाही के ऊपर महाराजपुर विधानसभा को न धकेल दे। इसके साथ हमारे विकास के मुद्दे होंगे, क्योंकि महाराजपुर विधानसभा में निश्चित रूप से सबसे बड़ी कुछ दो तीन समस्याएं हैं।
कौन कौन मुद्दे हैं?
एक तो मेरा ऐसा मानना है कि गांव-गांव गौशाला बहुत ज़रूरी है, क्योंकि गांव में जानवरों की इतनी समस्या है कि कभी जितनी समस्या बिजली को लेकर के लोग परेशान रहते थे, आज सबसे बड़ी परेशानी है कि रात रात भर जाग करके बेचारे किसानों को अपने खेतों से जानवरों को भगाना पड़ता है और मौका रखते ही वो फसल नष्ट कर देते हैं। तो एक तो गौशाला की बहुत बड़ी समस्या होनी चाहिए। दूसरा है कि आजकल वैसे हमने सांसद निधि से माननीय डॉक्टर वीरेंद्र कुमार जी के निर्देश पर गांव-गांव में सांसद उत्सव धाम और बेबी बेटी विदाई वाटिका बनाई है, सांसद चौपालें भी बनाई हैं। उसका मुख्य उद्देश्य ये है कि आजकल शिक्षा विभाग के द्वारा, शासन द्वारा गांव में जो शादियों के लिए भवन मिल जाया करते थे, स्कूल प्रशासन ने बंद कर दिए। तो ऐसी परिस्थिति में हर गांव में एक तो बेटी विदाई वाटिका जहां गरीब आदमी, मध्यम वर्ग अपनी बेटियों का, बच्चों का शादी कर सके, सार्वजनिक फंक्शन कर सके। दूसरी बहुत बड़ी आवश्यकता थी है। तीसरी और बड़ी आवश्यकता है, आज आपने देखा होगा क्रिकेट का जुनून बहुत सर पे है। पिछले भी दो दशक से मैं कहूँ कि बहुत अधिक है। पहले तो फुटबॉल, वॉलीबॉल हमने बहुत खेली है, लेकिन इस समय आज आप गांव में देखेंगे, जैसे ही अभी छुट्टियां होंगी गर्मियों में, जैसे ही खेत कट जाएंगे तो खेतों में क्रिकेट के आपको स्टंप गले हुए, गड़े हुए और बच्चे खेलते हुए एक एक गांव में दस दस जगह मिल जाए। तो आज हर गांव में शासकीय भूमि जहां उपलब्ध है वहां एक खेल मैदान की महती आवश्यकता है, जिससे कि जो बच्चे नशा की ओर जा रहे हैं या बुराइयों की कुरीतियों, जुआ की ओर जा रहे हैं, एक बार यदि भले ही क्रिकेट खेलें और खेल खेलने लगेंगे तो लोगों का, बच्चों के बीच में एक अच्छा विकास होगा।
आप पूर्व में कभी चुनाव लड़े हैं?
मैं बहुत पहले पार्षद का चुनाव लड़ा था। पिछले अभी मैं कहूँ बीस पच्चीस साल से ना भारतीय जनता पार्टी से कभी टिकट मांगी, दो बार मांगी तो मिली नहीं, कहा गया अगली बार, अगली बार, अगली बार होते होते पैंसठ साल का हो गया। तो इस बार कुछ मन में है कि नहीं, इस बार तो लड़ने का मन है।
क्या हुआ था आपको पार्षदी का चुनाव लड़े थे क्या?
कब? बहुत पहले हुआ था चुनाव, जब मैं निर्दलीय हुआ करते थे, जब मैं राजनीति में आया था अस्सी में और छोटे उम्र का था, तब चुनाव लड़ा था। और आना, हाँ, एक बार सचिव रहा मैं, सह सचिव रहा और एक बार अध्यक्ष का भी चुनाव लड़ा।
आप जिला अधिवक्ता संघ का भी चुनाव लड़े हुए हैं।
इस बार मैंने स्वयं चुनाव कराया है। हाँ, तो।
तो अभी हमारे साथ मौजूद थे धीरेंद्र नायक जी, जो कि सांसद वीरेंद्र खटीक जी और केंद्रीय मंत्री वीरेंद्र खटीक जी के काफ़ी करीबी जाने जाने वाले नेता हैं और कई वर्षों से भाजपा में रह कर के वह काम कर रहे हैं। तमाम प्रकार के स्थानीय मुद्दे हैं जिन मुद्दों को लेकर ये चुनाव लड़ रहे हैं। वहीं पार्टी के द्वारा टिकट वितरण की नाराजगी को लेकर इनके द्वारा नामांकन फॉर्म भरा गया है। अब देखना यह होगा कि भाजपा क्या इन्हें मना पाती है, क्या यह फार्म वापस ले पाते हैं या यह चुनावी मैदान में उतरेंगे। पेप्टेक टाइम के लिए संजय अवस्थी के साथ विनोद मिश्रा की रिपोर्ट।